दोस्तों ये है 2024 मॉडल मारूती सुझ की डिजायर और ये डिजायर का VXI मॉडल है CNG आज हम बात करेंगे इस गाड़ी में आपको क्या फीचर्स मिल जाते हैं, क्या सेफटी मिलती है ये गाड़ी पेट्रोल और CNG में कितने केमपील का माइलेज देती है और आप कम से कम कितना डाउन पेमेंट करके इसको खरीद सकते हैं A to Z सब कुछ देखेंगे, तो अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है ये नॉर्मल बाली चाभी है, इससे आप गाड़ी को लॉक और अनलॉक कर सकते हैं अगर आप टॉप मॉडल लेते हैं तो उसमें आपको स्मार्ट की मिलती है एक बार पूरा सामने फे डिजाइन आप देख लीजे, अच्छी तरह से बीच में लोगो मिल जाता है, बड़े साइज का 3D में लिखा हुआ है चारों तरफ आपको क्रोम का यूज देखने के लिए मिलेगा मैट ब्लेक कलर की ग्रिल मिल जाती है पूरा सामने फे डिजाइन देखेंगे ना तो बहुत तगड़ा डिजाइन है और ये 2024 का न्यू मॉडल है अभी इसमें न्यू फेसलिट भी आने वाला है पता नहीं कब तक आएगा, लेकिन जब भी आएगा तो मैं आपको पूरी वीडियो बना के दिखाऊंगा हेट लेंप यूनिट का पूरा डिजाइन देख लीजिए रिफलेक्टर बेस हाइलोजन बल्ब है साइड में टन इंडिकेटर नीचे फाउग लाइट लगी हुई है ये फिरीज का पार्ट है साइड में क्रोम का यूज किया है और अगर आप पूरा सामने डिजाइन देखेंगे ना तो बहुत बहतरीन लगता है और ये अपने सेगमेंट में सबसे बहतरीन गाड़ी है सबसे ज़्यादा सेल होती है पूरा बोनट एरिया देख लीजिए ग्लास एरिया देख लीजिए दो वाइपर और दो वाफर मिल जाते हैं गाड़ी की छत देखेंगे तो पूरी तरह से प्लैन है पीछे रिगुलर इंटीना मिल जाता है अब चलिए एक बार गाड़ी का पूरा साइड का डिजाइन देख लेते हैं अच्छे फे यहाँ पे देखेंगे तो अभी गाड़ी में कुछ एफे फरीज भी लगी होई है और जिस जगह पे लगी हुई है तो मैं आपको सभी चीजे बताता चलूँगा तो जिससे कन्फ्यूजन नहीं रहेगा कि क्या आपको गाड़ी के साथ मिलने वाली चीज़े हैं चलिए एक बार टायर प्रोफाइल देख लेते हैं यहाँ पे यहाँ पे टन इंडिकेटर है पूरी तरह से बॉड़ी कलर में ही ओ आर्बियम मिलता है इसको आप फोल्ड और एड़ेस्ट भी कर सकते हैं पूरा बिंडू एरिया देख लीजिए गाड़ी का पूरा साइड कर डिजाइन देख लीजिए अच्छी खाफी लंबी चौड़ गाड़ी है उन 495 mm गाड़ी की लंबाई है 1735 mm चौड़ाई है यहाँ पे डोर एरिया के नीचे देखेंगे तो क्लैडिंग लगी हुई है ऐसे फरीज का पार्ट है पीछे दोनों टायर में ड्रम ब्रेक आगे डिस्क ब्रेक मिल जाते हैं अब चलिए एक बार गाड़ी का पूरा पीछे का डिजाइन देख लेते हैं अच्छी तरह से यह एक एफी गाड़ी है जिसका डिजाइन बहुत बेतरीन है बीच में लोगो मिल जाता है बड़े फाइच का 3D फॉन्ट में क्रोम का यूज किया है नीचे एक क्रोम की ही चौड़ी पट्टी मिल जाती है अल बीडी का यूज किया गया है और यह चीजे जब ओन रहती है न तो बहुत बढ़िया लगती है यहीं पर ब्रेक लाइट इंडिकेटर और रिवर्स पार्किंग लेम मिल जाता है यह पूरी तरह से निव वाला डिजाइन है देखने में चीजे बहुत बेहतरीन लगती है च कोई दिक्कत नहीं आती अब एक बार चलिए हम इसका बूट उपन करके देख लेते हैं अगर आप पे ट्रोल वाला मॉडल लेते हैं तो 378 लीटर का बूटी स्पेस मिल जाता है लेकिन यह पे कितना बूटी स्पेस मिलता है यह पूरी तरह से लिखा हुआ नहीं है यहां पे कुछ आप सामान भी रख सकते हैं थोड़ा बूटी स्पेस क्ली स्पेस देखें गे तो थोड़ा साथ कम मिलता है अगर पेट्रोल मॉडल लेते हैं तो अच्छा बूटी स्पेस मिल जाते हैं लेकिन कहीं ने कहीं आपको कंप्रोमाइज करना पड़ता है जैसे ck में आ पेट्रोल के लिए पूरा डिजाइन देख लीजे आप अच्छी तरह से सभी चीज़ें आपको उसी टाइप से मिलते हैं जिस टाइप से आपको राइट साइड में मिलते हैं कुछ भी चैंज नहीं है फिर पिधर आपको पेट्रोल भरवाने के पॉइंट और सी इंजी जाते हैं यहां पे डोट्रिम देखेंगे तो ब्लेक और बेज कलर का कॉम्बिन एफन है पूरी तरह फे ओपन हो जाता है गाड़ी कंदर बैटने उतरने में कोई भी दिक्कत नहीं आएगी उपर पूरा ब्लेक कलर है ओपनर मिल जाता है क्रोम पे नीचे बेज कलर है वो फोल्ड और एडजेस्ट करने के लिए मिल जाता है चारों पावर विंडो के बटन दिये गये हैं ड्राइवर फाइड ओटो डाउन का फीचर मिल जाता है यहां पे फैब्रिक का यूज किया गया है यह चीजें देखने में थोड़ा फा ज्यादा बढ़िया लगती है एडजेस्टेबल हेडरेस्ट मिल जाते हैं यह भी बहुत अच्छी बात है फीट पूरी तरह से फैब्रिक में है कमफर्ट आपको अच्छे लेवल का मिल जाएगा पूरी तरह से लगजरी फीट मिलती है कितनी भी दूरी अगर आप ड्राइब करेंगे ठकावट लगता है और डिवल कलर की बज़ा से और भी ज्यादा अच्छा लगता है यहां पर नीचे पेट्रोल से सी एंजी में और सी एंजी से पेट्रोल में स्विच करने के लिए यहां पर फाउग लाइट के लिए ट्रैक्षन कंट्रोल हेड लेवल को सिट करने के लिए नीचे एबी सी पैडल है, साइड में थोड़ी सी जगह दी गई है डेट पैडल के लिए, यहां से आप इसका बोनाट ओपेन कर सकते हैं, और नीचे फ्यूल टैंक और बूट ओपेन करने के लिए दिया है, स्टेरिंग बील का पूरा डिजाइन देख लीजी अच्छे से, यहां पे फ्लैट बॉटम बाला डिजाइन मिल जाता है, बीच में लोगो दिया है, सराउंडिंग में पूरा क्रोम का यूज है, दोनों साइड हॉन मिल जाते हैं, और नीचे देखेंगे तो airbag दिया है, लेट फइल में पूरा music system का control मिल जाता है, इसमें आपको audio system मिल जाता है, इंडिकेटर कंट्रोल कर सकते हैं और फॉग लाइट के लिए नीचे मिल जाती है बटन सामने देखेंगे तो सेमी डिजिटल कलस्टर है लेफ्ट साइड में टेको मीटर राइट साइड में स्पीडो मीटर है बीच में डिजिटल M.I.D. मिल जाती है मल्टिपल इंफोर्मेशन आप इसमें देख सकते हैं इस्टेरिंग वील के एडजस्टमेंट देखेंगे तो इसको आप सिर्फ टिल्ट कर सकते हैं टेलिस्कॉपिक कॉप्शन नहीं है उसके बाद आपकी नजर जाएगी इसके पूरे सेंटर कंसोल पे ऊपर AC वेंट दिया है सराउंडिंग में पूरा फिलवर करर के यूज है हजाट लाइट मिल जाती है यहां पे टच पैनल मिल जाता है म्यूजिक सिस्टम पूरी तरफ यह डिस्पले आपको छोटा से मिलता है लेकिन टच पैनल है नीचे मैनूल AC मिल जाते है कूलिंग बहुत बढ़िया है 12 बोल्ट का सॉकेट दिया है नीचे और USB और AUX का सपोर्ट भी मिल जाता है यहां पे दो कपोल्डर के लिए जगह दी गई है पांच गेर वाली यह गाड़ी है पांच स्पीड की मैनूल ट्रांसमिशन के फाथ आती है नीचे हैंड ब्रेक है क्रोम की टिप के फाथ यहां पे भी आपको 12 बोल्ट का सॉकेट मिल जाता है मोबाइल रख फकते हैं चार्जिंग के लिए उपर डे नाइट वाला मैनूल IRPM दिया है कैबिन लाइट मिल जाती है हाई लोजन पे यहां पे माइक दिया है बातचीत करने के लिए यहां पे आपको टिकाट होल्डर मिल जाता है ड्राइवर के ऊपर और को ड्राइवर के ऊपर देखेंगे तो बैंटी मिरर दिया है साइड में foldable grab handle दिया है ये तीनों साइड मिल जाता है फिर पर driver साइड को छोण के पूरा dashboard का डिजाइन आप एक frame में अच्छे फे देख सकते हैं यहाँ पे देखेंगे तो उपर black color है नीचे थोड़ा फा button type का texture है glossy button type का बहुत premium लगता है ये वाला पूरा area नीचे globe box मिल जाता है ठीक ठाक size का है अच्छा खासा आप सामान लग सकते हैं मारूती सुझ की desire के VX5 model में safety भी अच्छी मिल जाती है total 2 airbag दिये हैं एक steering wheel के ऊपर दूसरा dashboard पे ABS plus EBD, anti-lock braking system center locking, child safety lock traction control, brake assist, heel assist ये तमाम safety features मिल जाते हैं और आप समझ लीजिए कि safety एच्छी है, लोग तो कुछी भी बोलेंगे, troll करने वाले, लेकिन आपको safety एच्छी मिल जाती है, गाड़ी बहुत भरोसे मंद है, अब चलिए एक बार passenger side का door open करके देख लेते हैं यहाँ पे भी देखेंगे तो door की opening बहुत बढ़िया है, गाड़ी के अंदर बैटने उतरने में कोई दिक्कत नहीं आएगी पूरा color combination भी देखेंगे तो बहुत बढ़िया लगता है, उपर black color है नीचे beige color है opener मिल जाता है, chrome पे power window का button है, नीचे bottle रख सकते हैं speaker मिल जाते हैं, चारो ही door पे चारी speaker दिये हैं इसमें गाड़ी के पीछे का पूरा area देखेंगे तो यहाँ पे सभी adjustable headrest मिल जाते हैं, seat बहुत बढ़िया है कोई दिक्कत नहीं है, यह seat cover लगा हुआ है, इसे fridge का part है लेकिन अच्छी quality का seat cover मिल जाता है कितनी भी दूरी अगर आप suffer करेंगे, ठकाबट मैसूस नहीं होगी पीछे यहाँ पे armrest भी मिल जाता है दो cup holder के साथ, थोड़ा सा लगेरी feel कर आता है, अब चलिए एक बार मैं गाड़ी के अंदर बैठके आपको practical space बता देता हूँ, यहाँ पे कितना area मिलने वाला है कहीं पे कोई दिक्कत तो नहीं आती सभी चीज़े देख लेते हैं यहाँ पे आप पूरा leg room देख लीजे आगे वाली seat को मैंने पूरा ही पीछे किया हुआ है उसके बाद भी भरपूर leg room मिल जाता है नीचे थाई support भी देखेंगे तो अच्छा है पीछे वाली seat में तीन लोग तो आराम से बैट जाते हैं और चार लोग भी मैनेज हो जाते हैं कोई दिक्कत नहीं आती नीचे hump देखेंगे तो ओके-ओके है, थोड़ा सा मिलता है लेकिन कोई दिक्कत नहीं आए गिफ से यहाँ पर यह 3D मैट रखा हुआ है यह सब कुछ एफे फरीज का पार्ट है पीछे AC वेंड भी मिल जाता है नीचे कोई mobile charging का support नहीं है आपको उपर मिलता है यहाँ पर cabin light मिल जाती है हाइलोजन पर yellow light है सबी जगह आपको foldable grabander मिल जाते है फिर फर driver fight को छोण के अगर आप पीछे बैठे हैं तो कुछ इस type से पूरा dashboard कड़ी जाएं दिखता है चीजें premium है गाड़ी के अंदर का पूरा area देखेंगे तो light color में है जिसकी बज़ा फे और भी जादा अच्छा लगता है थोड़ा फार roomy roomy फफलिल कराता है ऐसा लगता है कि गाड़ी के अंदर बहुत जगह है कोई दिक्कत नहीं है अब चलिए हम बात कर लेते हैं इस गाड़ी के engine और mileage की और उसके बाद price की इसमें आपको 1147cc का BF6 Face 2 वाला फुली रिफाइन निंजन मिल जाता है 5-speed की manual transmission के फार आता है ये गाड़ी पेट्रोल में 22 km का और CNG में 32 km पर केजी का mileage देती है और इसके एक कीमत की बात करें तो BX5 CNG model की एक फोरूम price है 8,44,000 रुपे और ये गाड़ी आपको on-road लगभग फारे 9,00,000 रुपे के आसपास मिल जाएगी और अगर आप without CNG वाला खरीदना चाहते हैं पेट्रोल वाला model तो उसके लिए 1,00,000 रुपे कम देने पड़ते हैं और आप इस गाड़ी को लगभग 80,90,000 रुपे का डाउन पेमेंट करके खरीद फकते हैं